और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shwetapaakkala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे बोल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? shwetapaakkala में बना जन्माष्टमी स्पेशल मथुरा वाले पेड़े जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होते हैं। आप इस पेड़े को काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही ईजी रेसिपी बन के तैयार होगी। एक बार आपने इस तरह से मथुरा वाले पेड़े बना के तैयार किए तो आपको बहुत पसंद आएगा। इसको हमने दूध और मिश्री के द्वारा बना के तैयार किया है। एकदम से सिंपल रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। जन्माष्टमी स्पेशल है, आप इसको अपने घर में प्रसाद के रूप में बना के तैयार कर सकते हैं। पेड़े के अंदर जैसे ही आप तुलसी दल को रखेंगे वैसे ही वो प्रसाद के रूप में बन के तैयार हो जाता है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ले ली। कढ़ाई के अंदर आधा लीटर दूध को डाल देती है। फुल फैट क्रीम वाला दूध है और गाय का दूध है। इसी के द्वारा हमने पेड़े को बना के तैयार करना है। अब इसके अंदर दो लीटर गाय के दूध की मलाई रखी थी, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। इससे पेड़े का स्वाद थोड़ा सा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और आधा लीटर दूध का पहले ही हमने मावा बना के तैयार किया, क्योंकि आप कोई भी भोग प्रसाद बनाएंगे तो उसको ताज़ा बना के तैयार करना रहता है, इसलिए आधा लीटर दूध का मावा पहले बना के रख लिए थे और आधा लीटर दूध के अंदर उसको मिला देते, जिससे peda बनाने में बहुत ही आसानी हो जाती है। अब हमने चलाते हुए दूध को उबाल आने तक पका के तैयार कर लेना है। जैसे इसके अंदर उबाल आ जाता है वैसे गैस की फ्लेम लो कर देते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए इसको हमने पका के तैयार करना है, क्योंकि दूध की मात्रा थोड़ी सी है इसलिए इसको हमने छोड़ना नहीं है। थोड़ी थोड़ी देर पे इसको चलाते रहते हैं जिससे ये नीचे से जले नहीं। अगर नीचे से दूध जल गया तो पेड़े की स्वाद को खराब कर देगा। और इस तरह पकाते हुए इसको लगभग 10 से 12 मिनट हो गया है। इस तरह देखिए ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया। अब हमने जो मावा बना के रखा है आधा लीटर दूध का, पूरे मावा को इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। जब आप इसको इस तरह से पेड़े को बना के तैयार करेंगे तो बहुत ही कम समय में ही पेड़े बन के तैयार हो जाते हैं। और इस तरह देखिए मावा को इसके अंदर हमने मिला दिया। कुल मिला के एक लीटर दूध का हमने मावा बना के तैयार कर लिया। अब हमने गैस की फ्लेम लो ही रखनी है और चलाते हुए इसको करीब तीन से चार मिनट तक भून के तैयार कर लेते हैं। अंदर एक टेबलस्पून desi ghee को डाल के अच्छी तरह से मिला देते हुए गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। आज का peda हम दूध और मिश्री के द्वारा बना के तैयार कर रहे हैं। इसके लिए हमने 100 ग्राम मिश्री ली है। इस मिश्री को छोटे टुकड़े में तोड़ के तैयार कर लेते हैं। उसके बाद इसका पीस के हमने पाउडर बना के तैयार कर लेना है। आप चाहें तो जो छोटे वाले दाने आते हैं उसका भी उपयोग कर सकते हैं या फिर चीनी के द्वारा भी इस पेड़े को बना के तैयार कर सकते हैं। और इस तरह देखिए इसको हमने छोटे टुकड़े में तोड़ के तैयार कर लिया है। अब इसको मिक्सी के जार के अंदर डाल के बढ़िया इसका पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं। इस तरह देखिए इसका पाउडर बन के तैयार हो गया। हमने गैस की फ्लेम को दोबारा से ऑन कर देना है और जो हमने कढ़ाई के अंदर मावा पका के रखा है उसको गैस के ऊपर रख देते हैं।
एक बार इसको मिला दिया। मिलाने के बाद जो हमने पूरी मिश्री 100 ग्राम पीस के रखी है, इसके अंदर इसको डाल देते हैं। डालने के बाद अच्छी तरह से इसको हमने मिला लेना है। मिश्री जब मावा के साथ मिल जाती है तो ये काफ़ी ज़्यादा गीला हो जाता है। गैस की फ्लेम को लो रखते हुए, चलाते हुए इसको हमने पका के तैयार कर लेना है। करीब पाँच से छः मिनट तक इसको हमने लो फ्लेम पे पका के तैयार करना है। मिश्री को डालने के बाद इसको पकाते हुए लगभग छः मिनट हो गया। गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और बंद करने के बाद भी इसको तीन से चार मिनट तक गर्म कढ़ाई के अंदर इसी तरह से चलाते रहते हैं। अब आप इसको आधे से एक घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दीजिए और उसके बाद peda बनाना शुरू करिए। आधे घंटे बाद देखिए ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसका आप peda बना के तैयार कर सकते हैं। आप इसको छोटे बड़े दोनों साइज़ में बना के तैयार कर सकते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी पेड़ों को भी हमने बना के तैयार कर लेना है। आप इस पेड़े को काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। प्रसाद के रूप में ये peda बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इस तरह देखिए सारे पीस पेड़े को हमने बना के तैयार कर लिया है। एक टेबल स्पून मिश्री के पाउडर को इसके अंदर हमने प्लेट में निकाल लिया है। इसके ऊपर पूरे पेड़े को रख देते हैं या फिर आप इसके ऊपर एक टेबल स्पून मिश्री को फैला दीजिए और इस तरह से पेड़े को कोट करके तैयार कर लीजिए। बहुत ही जल्दी झटपट तैयार हो जाता है। इस सारे पेड़े को एक प्लेट के अंदर निकाल के हमने रख लेना है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने मथुरा वाले पेड़े बनाए तो आपको कैसे लगे। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।